नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv Bharat, आपके साथ मैं हूँ शर्मिला चौहान। बिहार की राजनीति में जल्द ही एक बड़ा बदलाव आने वाला है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जल्द ही बिहार में राजद सुप्रीमो और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव की एंट्री होने वाली है। जी हाँ, लालू प्रसाद यादव फिलहाल दिल्ली में हैं, अपनी बेटी मीसा भारती की आवास पर हैं और एम्स के डॉक्टरों की निगरानी में उनका इलाज चल रहा है। बता दें कि लालू प्रसाद यादव करीब 16 बीमारियों से ग्रसित हैं और ऐसे में कभी-कभी लालू प्रसाद यादव एक्टिव भी होते नजर आ रहे हैं। जब से लालू प्रसाद यादव को झारखंड हाईकोर्ट से बेल मिली है, तब से लालू प्रसाद यादव राजनीति में थोड़े सक्रिय भी नजर आ रहे हैं। बात करते हैं 9 मई की, तो 9 मई की लालू प्रसाद यादव ने 9 मई को एक वर्चुअल मीटिंग की थी और उस वर्चुअल मीटिंग में लालू प्रसाद यादव ने विधायकों से, जनप्रतिनिधियों से बातचीत की थी। इस मीटिंग में उनके बड़े बेटे तेज प्रताप यादव और छोटे बेटे नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी शामिल रहे। कोरोना की स्थिति की जानकारी ली लालू प्रसाद यादव ने और इसको लेकर कई अहम दिशा निर्देश भी दिए। हालांकि उस लंबी बैठक में लालू प्रसाद यादव ज्यादा देर तक बोले तो नहीं, लेकिन जानकारियां ली। लालू प्रसाद यादव अब भी पूरी तरह से स्वस्थ नहीं हैं, उन्हें कई बीमारी है और इस वजह से वो ज्यादा बोल भी नहीं पाते हैं। उस मीटिंग में भी के दौरान भी लालू प्रसाद यादव की तबीयत खराब हो गई थी और ऐसे में लालू प्रसाद यादव ये संभावना बनते नजर आ रही है कि लालू प्रसाद यादव जल्द ही अपने अपने कह सकते हैं कि गृह जिला यानी पटना लौट सकते हैं, बिहार वापस आ सकते हैं। और ऐसा हम इसलिए बता रहे हैं क्योंकि लगातार कई ऐसी खबरें सामने आ रही हैं और लालू यादव जिस तरह से एक्टिव नजर आ रहे हैं, कई ऐसे विधायक हैं जो लालू यादव से मिलने दिल्ली पहुंच रहे हैं। बात करते हैं गया के विधायक निरंजन राय की और मुजफ्फरपुर के कांटी विधानसभा क्षेत्र के विधायक मोहम्मद इजराइल मंसूरी की। तो हाल में ही दोनों विधायकों ने जाकर लालू प्रसाद यादव से शिष्टाचार मुलाकात की थी, उनका हाल भी जाना था। और ऐसे में इन गतिविधियों को देखकर ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि लालू प्रसाद यादव की जल्द ही बिहार की राजनीति में एंट्री हो सकती है और एक बड़ा बदलाव तब बिहार की राजनीति में देखने को मिलेगा। क्योंकि लालू प्रसाद यादव अभी स्वस्थ नहीं है, इसलिए ज्यादा वो राजनीति में सक्रिय भी नहीं है। लेकिन जाहिर सी बात है कि जब लालू प्रसाद यादव की बिहार में एंट्री होगी तब राजनीति गलियारों में तो कुछ ना कुछ खलबली जरूर मचेगी। आपको यह भी बता दें कि लालू प्रसाद यादव का जन्मदिन 10 जून को है, तो ये कयास भी लगाए जा रहे हैं कि लालू प्रसाद यादव जल्द ही अपने समर्थकों को, अपने कार्यकर्ताओं को एक बड़ा तोहफा दे सकते हैं। अब देखना यह है कि आखिर कब लालू प्रसाद यादव की बिहार में एंट्री होती है और आखिर राजनीतिक गलियारों में, बिहार के राजनीतिक गलियारों में क्या बड़ा बदलाव आता है। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही, लेकिन देश और दुनिया के साथ बिहार और झारखंड की तमाम बड़ी खबरें और उनके अपडेट्स जानने के लिए आप देखते रहिए dtv Bharat. नमस्कार।